नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के इन जिलों में जारी हुआ कोल्ड अलर्ट। Bihar वासी अब घर बैठे मुफ्त में ले सकते हैं डॉक्टरों से सलाह। अब शराब पीने के जुर्म में नहीं भी हो सकती है जेल। टीका नहीं लेने वाले छात्र भी दे पाएंगे बोर्ड की परीक्षा। Bihar के इस जिले में शुरू होगा देश का दूसरा वानिकी कॉलेज। अब चले बढ़ते हैं Bihar की शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के इन जिलों में जारी हुआ कोल्ड अलर्ट। सूबे में सर्दी का सितम बढ़ता ही जा रहा है। उत्तरी हिस्से से आ रही पछुआ हवा ने पारा को और भी गिरा दिया है, जिस वजह से राज्य में भीषण शीतलहर बह रही है। आलम यह है कि अड़तीस में से 26 जिलों का पारा 10 डिग्री से भी नीचे चला गया है। आपको बता दें कि दिन निकलने के बाद देर से धूप भी खिल रही है, लेकिन पछुआ सर्द हवाओं के कारण धूप की तपिश का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा। मौसम विज्ञान केंद्र पटना की माने तो ये हालत अगले दो दिनों तक और रहने वाली है। वहीं विभाग ने अत्यधिक ठंड के कारण राज्य के 12 जिलों के लिए कोल्ड डे का अलर्ट जारी कर दिया है, जिनमें पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, गोपालगंज, सिवान, पूर्वी और पश्चिमी चंपारण शामिल है। बिहारवासी अब घर बैठे मुफ्त में ले सकते हैं डॉक्टरों से सलाह। Bihar में रहने वाले लोगों के लिए काम की खबर है। अब आपको चिकित्सीय सलाह लेने के लिए अस्पताल नहीं जाना पड़ेगा, बल्कि एक फोन घुमाकर आप मुफ्त में विशेषज्ञ डॉक्टरों से अपनी बीमारी संबंधी सलाह मशवरा ले सकते हैं। ये सब ई संजीवनी ऐप के जरिए होगा, जिसे Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग ने बीते साल अगस्त महीने में लॉन्च किया था। इसको लेकर के मरीज ई संजीवनी ओपीडी ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करके विशेषज्ञ डॉक्टर से परामर्श ले सकते हैं। इसके तहत सोमवार से शनिवार तक सुबह 9 बजे से लेकर के शाम के 4 बजे तक फ्री में सेवा लिया जा सकता है। इसके तहत विशेषज्ञ डॉक्टर उक्त मरीज को बीमारी से संबंधित दवा के बारे में बताएंगे, जिसे मरीज नजदीकी स्वास्थ्य केंद्र में जाकर ले सकते हैं। आपको बताते चले कि इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म को दो हजार दो सौ तिरसठ स्वास्थ्य उपकेंद्र, 245 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र और जिला अस्पतालों से जोड़ा गया है, ताकि जिन लोगों के पास स्मार्टफोन नहीं है वो भी इस सेवा का लाभ ले सके। अब शराब पीने के जुर्म में नहीं भी हो सकती है जेल। Bihar में शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करवाने के लिए कई कड़े प्रावधान लागू किए गए हैं, जिसके तहत शराब पीने के जुर्म में पकड़े जाने वाले को अपराधी मानते हुए उसे जेल भेज दिया जाता है। मगर अब इस केस में अपराधी को थोड़ी राहत भी दी जा सकती है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Bihar सरकार शराबबंदी कानून में संशोधन कर सकती है, जिसके तहत पीने के जुर्म में पकड़े गए अपराधी को जेल भेजने के बजाय उस पर जुर्माना लगाया जा सकता है। वहीं जुर्माना नहीं देने की स्थिति में जेल भेजा जा सकता है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग ने इसको लेकर संशोधन प्रस्ताव भी तैयार कर लिया है, जिसको बजट सत्र में लाया जा सकता है। हालांकि शराब बनाने और बेचने वालों पर पहले की तरह ही सख्त कार्रवाई लागू रहेगी। आपको बताते चले कि हाईकोर्ट ने भी शराबबंदी कानून के कारण कई जमानती आवेदन लंबित होने की बात कही है, जिस वजह से सरकार अब संशोधन करने की सोच रही है। टीका नहीं लेने वाले छात्र भी दे पाएंगे बोर्ड की परीक्षा। कुछ ही दिनों पहले Bihar बोर्ड की तरफ से जारी किए गए निर्णय के अनुसार वैसे छात्रों को परीक्षा केंद्र में घुसने की अनुमति नहीं दी जाएगी जिन्होंने टीका नहीं लिया हो। लेकिन अब बोर्ड ने अपने निर्णय में बदलाव किया है, जिसके तहत Bihar में कोविड 19 का टीका नहीं लेने वाले छात्र भी दसवीं और बारहवीं की परीक्षा में बैठने के लिए योग्य होंगे। हालांकि इनको लेकर के Bihar बोर्ड ने खास व्यवस्था की है, जिसके तहत टीका नहीं लगाने वाले परीक्षार्थियों को परीक्षा हॉल में अलग से बिठाए जाने की तैयारी हो रही है। इसको लेकर जिला शिक्षा पदाधिकारी अपने स्तर से काम कर रहे हैं, जिसके बाद वैसे तो इंटर में शामिल होने वाले सभी परीक्षार्थियों को टीका लगाने का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन जो भी छात्र ऐसा नहीं कर पाए उन्हें निराश होने की जरूरत नहीं है। हालांकि एक फरवरी से इंटर की परीक्षा में शामिल होने वाले परीक्षार्थियों के लिए यह नियम लागू किया गया है। बारहवीं बार वैक्सीन लेने वाले Brahma Dev Mandal को मिली बेल। बारह बार वैक्सीन लेने वाले मधेपुरा के औरैया गांव के Brahma Dev Mandal को पुलिस ने बेल दे दिया है, जिसके तहत बीते दिन मधेपुरा के पुरैनी थाना में उन्हें बेल मिल गई। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि बारह दफा कोरोना का टीका लेने के बाद पूरे देश में इनकी चर्चा होने लगी थी, जिसके बाद चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर विनय कृष्ण प्रसाद ने पुलिस थाने में ब्रह्मदेव के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराया। ब्रह्मदेव पर धोखाधड़ी और सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचाने का मामला दर्ज है। जब से उनके खिलाफ केस दर्ज हुआ है तब से वो डरे सहमे थे। अपना मोबाइल बंद करके वो भागे भागे फिर रहे थे। Bihar में कोरोना के घटते केस को देखते हुए बदल सकती है गाइडलाइन। सूबे में तीन दिनों के बाद यानी 21 जनवरी को तीसरी लहर को लेकर लगाए गए प्रतिबंधों की सीमा खत्म होने वाली है। ऐसे में 22 जनवरी से नई गाइडलाइन लागू किए जा सकते हैं। हालांकि कयास यही लगाए जा रहे हैं कि आने वाले गाइडलाइन में सख्ती घट भी सकती है, क्योंकि Bihar में कोरोना के मामले घट रहे हैं। बीते दिन के पिछले 24 घंटे के दौरान राज्य में करीब पैंतीस सौ एक्टिव मामले आए हैं, जबकि इसकी तुलना में पांच हजार से ज्यादा लोग रिकवर भी हुए हैं। ऐसे में कुल एक्टिव केस तैंतीस हजार एक सौ बाईस हो गई है। ऐसे में मामलों के घटने और रिकवरी दर बढ़ने के कारण आने वाले दिनों में पाबंदियां घटाई भी जा सकती है। आपको बताते चले कि बीते दिन सीएमजी की बैठक में स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने मुख्य सचिव को जानकारी दी कि बीते पांच चार दिनों में कोरोना संक्रमण के मामलों में लगातार कमी देखी जा रही है, लेकिन वर्तमान में लागू सख्ती तय समय तक जारी रहेगी। Bihar फायरमैन भर्ती लिखित परीक्षा की तारीख हुई जारी। Bihar में कोरोना की तीसरी लहर के बीच भी कई आयोग परीक्षा को लेकर के Bihar में कोरोना की तीसरी लहर के बीच कई आयोग परीक्षा को आयोजित करवा रहे हैं। इसके तहत केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती ने Bihar अग्निशमन सेवा के अधीन फायरमैन पद पर नियुक्ति के लिए लिखित परीक्षा की तारीख जारी कर दी है। इसके तहत ये परीक्षा अगले महीने 27 फरवरी को होने वाली है। आपको बता दें कि केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के तहत कुल 2380 पदों पर फायरमैन के लिए बहाली की जानी है। इन पदों के लिए करीब सात लाख आवेदन आए हैं। इसको लेकर प्रवेश पत्र जल्द ही पार्षद की वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। दूसरी तरफ से छह फरवरी से होने वाली बाल विकास योजना पदाधिकारी यानी कि सीडीपीओ की प्रारंभिक परीक्षा को स्थगित कर दिया गया है, जिसकी जानकारी बीपीएससी ने ऑफिशियल वेबसाइट पर दी है। आपको बता दें कि Bihar में शिक्षण और एकेडमिक संस्थान बंद है, लेकिन फिर भी संस्थानों के द्वारा कोविड गाइडलाइन के साथ परीक्षा को तय समय पर लिए जाने की कवायद की जा रही है ताकि छात्रों को परेशानी न हो सके। Bihar के जिले में शुरू होगा देश का दूसरा वानिकी कॉलेज। शिक्षा के क्षेत्र में Bihar के नाम एक नया मुकाम हासिल होने वाला है। देश का दूसरा वानिकी कॉलेज Bihar में जल्द ही अस्तित्व में आने वाला है। इसके तहत राज्य के मुंगेर जिले में देश का दूसरा और Bihar का पहला वानिकी कॉलेज जल्द ही बनकर तैयार हो जाने वाला है। आपको बता दें कि कॉलेज के भवन निर्माण का काम अपने अंतिम चरण में है। ऐसे में अक्टूबर से नवंबर तक ये कॉलेज Bihar कृषि विश्वविद्यालय सबौर को हैंडओवर कर दिया जाएगा, जहां पर देश भर के शोधार्थी शोध कर सकेंगे। आपको बता दें कि लगभग छियानवे एकड़ में बन रहे कॉलेज की आधारशिला साल दो हजार उन्नीस में रखी गई थी। पूरे कॉलेज परिसर को इको फ्रेंडली और भूकंप रोधी बनाया जा रहा है, इस जिसके निर्माण पर दो सौ करोड़ के करीब लागत लगने की संभावना है। आपको बताते चले कि Bihar का ये पहला वानिकी कॉलेज काफी अनोखा होगा, क्योंकि यहाँ कृषि, पर्यावरण, शिक्षा के अलावा कैंपस की सुंदरता भी लाजवाब होने वाली है। फिलहाल यहाँ शोधार्थी भवन, विज्ञानियों के लिए आवास, क्लासरूम, प्रयोगशाला आदि बनकर तैयार हो गया है। इस जिले में शिक्षक बहाली का कार्यक्रम हुआ घोषित। शिक्षा विभाग के निर्देश पर पटना जिले में आगामी 22 जनवरी से शिक्षक नियोजन की प्रक्रिया शुरू होने वाली है। इसको लेकर राजधानी के विभिन्न स्कूलों में काउंसलिंग स्थल बनाया गया है। पटना जिले में सबसे पहले मसौली प्रखंड में शिक्षकों का नियोजन होगा। जिला शिक्षा अधिकारी अमित कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही उन्होंने बताया है कि 24 जनवरी को पंडारक, बाढ़, खुसरूपुर, पालीगंज और मसौढ़ी प्रखंड में नियोजन किया जाएगा। 22 और 24 जनवरी को कक्षा छठी से आठवीं तक के शिक्षकों का नियोजन किया जाएगा। 25 जनवरी को कक्षा एक से पांच वर्ग के लिए शिक्षकों का नियोजन किया जाएगा। Bihar के छियासठ हजार एक सौ चार नियोजित शिक्षकों के लिए विभाग ने जारी किए करीब नौ अरब रुपए। Bihar के करीब छियासठ हजार प्राइमरी शिक्षकों के लिए खुशखबरी है। शिक्षा विभाग ने राज्य के नगर पंचायतों, प्रखंड और पंचायत के प्रारंभिक शिक्षकों के लिए वेतन मद में नौ दशमलव एक चार अरब की राशि जारी कर दी है। जानकारी के अनुसार इस राशि से जनवरी, फरवरी और मार्च महीने के वेतन दिए जाएंगे। आपको बताते चले कि जारी की गई राशि स्थापना मद से जुड़ी है। इस राशि के तहत नगर निगम क्षेत्र के नियोजित शिक्षकों के लिए चौवन करोड़, नगर परिषद के शिक्षकों के लिए चौहत्तर दशमलव पांच नौ करोड़ और नगर पंचायतों के शिक्षकों के लिए एक अरब रुपए राशि जारी किए गए हैं। इसके साथ ही प्रखंडों और पंचायतों के तहत राशि जारी की गई है। बताते चले कि जनवरी के साथ ही अगले दो महीने की राशि भी शिक्षा विभाग द्वारा जारी कर दी गई है, जिसके बाद आने वाले समय में इन शिक्षकों को वेतन में रुकावट जैसे मामलों में दो चार नहीं होना पड़ेगा। भाजपा ने फिर से किया सीएम नीतीश का घेराव। Bihar भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने Bihar में कानून और व्यवस्था की बदहाल होती स्थिति पर एक बार फिर से चिंता जताई है, जिसके तहत उन्होंने अपने लोकसभा क्षेत्र में घटित मामलों का उदाहरण देते हुए राज्य सरकार का घेराव किया है। जिसके तहत उन्होंने कहा कि मेरे लोकसभा क्षेत्र के पश्चिमी चंपारण के रामगढ़वा ब्लॉक के व्यवसायी शंभू के पुत्र अजीत को कल अपराधियों ने जान से मार दिया। वो गांव की दुकान से पैसे लेकर अपने घर लौट रहा था। इन इलाकों में पहले आपराधिक घटनाएं बिल्कुल रुक गई थी और पिछले साल काफी बढ़ गई है। नए आरक्षी अधीक्षक अपराधियों को निश्चित तौर पर पकड़े जाएंगे, क्योंकि अब स्थिति दूसरी है। कल मैं खुद रामगढ़वा जाऊंगा और पुलिस कार्रवाई की समीक्षा करूंगा। अब यहाँ पहली वाली स्थिति नहीं है। ऐसे में अब लॉ एंड ऑर्डर में सुधार आने की बहुत ज्यादा जरूरत है। जहरीली शराब कांड में सीएम नीतीश को मिला सुशील मोदी का साथ। Bihar के नालंदा जिले में बीते दिनों जहरीली शराब पीने से 11 लोगों की जान चले जाने के बाद से ही सीएम नीतीश कुमार की पार्टी JDU और भाजपा के बीच तनातनी बढ़ गई है। इस मामले में JDU और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को चौतरफा विरोध झेलना पड़ रहा है। लेकिन Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और भाजपा सांसद सुशील मोदी ने नीतीश कुमार के समर्थन में अपना पक्ष रखा है और उनका बचाव किया है। साथ ही शराबबंदी कानून की खूब सराहना भी की। इसके तहत सुशील मोदी ने अपने ट्विटर हैंडल से एक के बाद एक कई ट्वीट किए, जिसमें उन्होंने शराबबंदी कानून के तहत स्पीडी ट्रायल की भूमिका, बिना भेदभाव के अपराधियों को मिलने वाली सजा आदि का जिक्र करते हुए कहा कि सभी घटनाओं में स्पीडी ट्रायल करके पीड़ितों को न्याय दिलाया जा सकता है। वहीं उन्होंने अपने अगले ट्वीट में नालंदा की घटना को अत्यंत दुखद बताया और कहा कि इस घटना का शराबबंदी से कोई संबंध नहीं है।
एनडीए में जारी वाक्य युद्ध पर राजद ने की टिप्पणी। उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर Bihar में भी राजनीतिक सरगर्मी काफी तेज है, खासकर कि एनडीए के बीच में लगातार कलह की स्थिति देखने को मिल रही है, जिस पर ही अब राजद ने टिप्पणी की है, जिसके तहत राष्ट्रीय जनता दल के नेता शेषनाथ यादव ने अपना बयान जारी करते हुए कहा कि जिस तरह से जदयू का अपमान हो रहा है और नीतीश कुमार को अपमानित किया जा रहा है, नीतीश कुमार को पता नहीं समझ में आ रहा है या नहीं, लेकिन Bihar की जनता को, राष्ट्रीय जनता दल को समझ में आ रहा है कि नीतीश कुमार काफी अपमानित हो रहे हैं। भाजपा के लोग यहां तक कि उसके प्रदेश अध्यक्ष तक शराबबंदी, भ्रष्टाचार और किसी न किसी तरीके से उन पर वार कर रहे हैं। पता नहीं उन्हें समझ में क्यों नहीं आ रहा, लेकिन हम लोग को तो समझ में सब कुछ आ रहा है। उत्तर प्रदेश में सौ सीटों पर चुनाव लड़ सकती है जदयू। अगले महीने उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनाव का आयोजन होने वाला है। वहीं उत्तर प्रदेश के चुनाव को लेकर के Bihar में भी सियासी सरगर्मी तेज है। पहले चल रही खबरों के अनुसार तो जदयू भाजपा के साथ उत्तर प्रदेश में उतरने वाली थी, लेकिन सीटों के बंटवारे में समीकरण नहीं बनने के कारण जदयू अकेले ही चुनावी मैदान में उतरने का फैसला ले चुकी है, जिसके तहत बुधवार को पार्टी की दिल्ली से पहली सूची जारी होने की खबर सामने आई है। खबरों की माने तो उत्तर प्रदेश की 100 से 125 सीटों तक जनता दल यूनाइटेड अपने उम्मीदवार उतार सकती है। मंगलवार को पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव के सी त्यागी लखनऊ में जदयू कार्यालय पर प्रदेश भर के पदाधिकारियों के साथ बैठक करते देखे गए। बैठक खत्म कर के पहले प्रत्याशियों के नाम की सूची लेकर दिल्ली रवाना हो जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ देखें तो Bihar में भारतीय जनता पार्टी के साथ जनता दल यूनाइटेड की साझा सरकार चल रही है। विराट कोहली के टेस्ट कप्तानी छोड़ने को लेकर बोले शाहिद अफरीदी। टीम इंडिया के पूर्व कप्तान विराट कोहली के टेस्ट कप्तानी छोड़ने के फैसले को लेकर पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर शाहिद अफरीदी ने अब अपनी बात रखी है। अफरीदी का मानना है कि विराट का फैसला बिल्कुल सही है और वो ऐसे फेज से गुजर रहे हैं जिससे हर खिलाड़ी गुजरता है। अफरीदी का मानना है कि समय आ गया है कि विराट कोहली छोड़े और अपनी बैटिंग पर फोकस करे और इस तरह से वो अपने बल्लेबाजी का मजा भी ले पाएंगे। अफरीदी ने कहा है कि हर खिलाड़ी के करियर में एक ऐसा स्टेज आता है जब वो प्रेशर हैंडल नहीं कर पाता। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नेहा सिंह, राणा कुमार, विकी कुमार, बिट्टू कुमार, सचिन कुमार, मुन्नू कुमार, विधान आर्य, पूजा सिंह, किशोर कुमार, शाहनवाज खान, गजेंद्र सिंह, कुमार निर्मल, छोटी कुमारी। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में कोविड 19 के वर्तमान हालात को देखते हुए Bihar के स्कूल कॉलेज को खोल देना चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।